हेलो दोस्तों, welcome to study universe, Madhya Pradesh के number one channel for daily current affair के इस वीडियो में आपका स्वागत है। आज है 4 जून 2019 और यह हमारी एक सौ सड़सठवीं क्लास है। 12 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए लेकर आए हैं जो आपके एग्जाम और आपके नॉलेज की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट हैं। इन क्वेश्चंस को आप नोट कर लें क्योंकि ये आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। साथ ही क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी हम आपको बताते हैं, तो वो भी आपको याद रखनी है। दोस्तों, अगर आपको एमपी जीके और current affairs से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम जाती है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएं, हम आपके आंसर जरूर करेंगे। और दोस्तों, एक खास बात आपको बता दें, क्योंकि एग्जाम डेट आ चुकी है एमपी पुलिस और एमपी एसआई की, तो कुछ हम जीके के क्वेश्चन भी इस current affairs की वीडियो में ऐड करेंगे, तो आपको ये जानना बहुत जरूरी है। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, हाल ही में चंबल संभाग का कमिश्नर किसे बनाया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है रेणु तिवारी। हाल ही में रेणु तिवारी को चंबल संभाग का कमिश्नर बनाया गया है। दोस्तों, हाल ही में राज्य सरकार यानी madhya pradesh सरकार ने कुछ तबादले किए हैं कलेक्टर और आईएएस अधिकारियों के, तो उनमें से कल कुछ नाम मैंने बता दिए थे, कुछ और नाम आज बताए हैं। दोस्तों, रेणु तिवारी को चंबल संभाग का कमिश्नर बनाया गया है, तो गुलशन बामरा को, गुलशन बामरा को सागर का कमिश्नर बनाया गया है। दोस्तों, छवि भारद्वाज को एमडी बनाया गया है नेशनल हेल्थ मिशन का, और विजय कुमार को इन्हें संचालक बनाया गया है हेल्थ का। तो इतना आपको इन आईएएस और आईपीएस अधिकारियों के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य के मशहूर नर्तक हरीश की मौत हुई है? तो इसका सही ऑप्शन है राजस्थान। राजस्थान के मशहूर नर्तक हरीश कुमार की हाल ही में मौत हुई है। दोस्तों, आपको बता दें, क्वीन हरीश के नाम से मशहूर राजस्थान के लोक नर्तक हरीश कुमार की सड़क हादसे में मौत हो गई है। जोधपुर के पास हाल ही में इनका हादसा हुआ, इनके साथ इनके 3 साथी और मारे गए हैं। दोस्तों, आपको बता दें, जैसलमेर के हरीश ने कालबेलिया, घूमर, चांग नृत्य में बहुत सी अवार्ड और नई ऊंचाइयां तक पहुंचाया था। तो आपको इस नाम को याद रखना है। इनका नाम है हरीश कुमार और ये राजस्थान के जैसलमेर के रहने वाले हैं। दोस्तों, अब बात आई है राजस्थान की, तो आपको मैप में इसके बारे में बता दें, मैप में ये जगह राजस्थान को दर्शाती है। राजस्थान की स्थापना 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास में की गई थी। गवर्नर हैं कल्याण सिंह। राजस्थान के मुख्यमंत्री हैं अशोक गहलोत और राजस्थान की राजधानी है जयपुर। तो इतना आपको राजस्थान के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में कौन सी राज्य सरकार राइट टू हेल्थ योजना लाने वाला है? तो इसका सही ऑप्शन है madhya pradesh सरकार। madhya pradesh राज्य सरकार हाल ही में राइट टू हेल्थ ये योजना लाने वाला है। दोस्तों, केंद्र सरकार की आयुष्मान योजना की तर्ज पर अब प्रदेश सरकार भी राइट टू हेल्थ यानी स्वास्थ्य का अधिकार योजना लाने की तैयारी कर रहा है। दोस्तों, ये आयुष्मान योज-, योजना की तरह बीमा योजना होगी, लेकिन आयुष्मान योजना के तहत समाज का एक तबका ही लाभान्वित हो रहा पा रहा है, लेकिन राइट टू हेल्थ योजना के कारण madhya pradesh का पूरा जो समाज है वह लाभान्वित होगा। तो ये योजना madhya pradesh सरकार ला रही है। तो आपको मैप में madhya pradesh के बारे में बता दें, मैप में ये जगह madhya pradesh को दर्शाती है। madhya pradesh की स्थापना 1 नवंबर 1956 में की गई थी। गवर्नर है आनंदीबेन पटेल। madhya pradesh के मुख्यमंत्री हैं कमलनाथ और madhya pradesh की राजधानी है भोपाल। तो दोस्तों, इतना आपको madhya pradesh के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस जिले में अखिल भारतीय सीजन प्रतियोगिता का आयोजन किया जा रहा है? तो इसका सही ऑप्शन है सागर। हाल ही में सागर में अखिल भारतीय सीजन प्रतियोगिता आयोजित की गई है। दोस्तों, आपको बता दें, अखिल भारतीय संस्कृति संघ पुणे द्वारा 15वीं भारतीय सीजन प्रतियोगिता सागर में रखी गई है, जिसमें आदर्श संगीत महाविद्यालय के विद्यार्थियों ने कथक और अन्य नृत्य के बारे में जानकारी ली और नई विधाओं को सीखा। दोस्तों, अब बात आई है सागर की, तो आपको कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट सागर जिले के बारे में बता दें। दोस्तों, madhya pradesh की प्रथम विश्वविद्यालय, जिसे हम डॉक्टर हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय के नाम से जानते हैं, यह सागर जिले में ही स्थित है। madhya pradesh की प्रथम फॉरेंसिक लैब सागर में ही बनाई गई है। एरन में सती का प्रथम लिखित साक्ष्य प्राप्त होता है, जो सागर जिले में ही स्थित है। दोस्तों, स्टेनलेस स्टील कॉम्प्लेक्स और पद्माकर समारोह सागर में ही मनाया जाता है। नौरादेही वन्य जीव अभ्यारण्य सागर में ही स्थित है। तो दोस्तों, इतना आपको सागर के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एशिया की पहली ग्रीन रूफटॉप बस कहाँ चलाई जा रही है? तो इसका सही ऑप्शन है सिंगापुर। सिंगापुर में एशिया की पहली ग्रीन रूफटॉप बस चलाई जा रही है।
दोस्तों, गार्डन ऑन द मूव अभियान के तहत इसे बस, ऐसी बसें चलाई जा रही हैं। इन बसों की छत पर एक दशमलव आठ गुना मीटर साइज के दो ग्रीन पैनल लगाए जा रहे हैं। दोस्तों, आपको बता दें, सिंगापुर पब्लिक ट्रांसपोर्ट ने 10 बसों में 4 लाख रुपए खर्च कर ग्रीन रूफटॉप बस बनाई है। दोस्तों, अब बात आई है सिंगापुर की, तो आपको मैप में सिंगापुर के बारे में बता दें। मैप में ये जगह है सिंगापुर को दर्शाती है। सिंगापुर की राजधानी है सिंगापुर और सिंगापुर के प्रेसिडेंट हैं हालिमा है याकूब और सिंगापुर के प्राइम मिनिस्टर हैं ली हसेंग लोंग। दोस्तों, आपको सिंगापुर की करेंसी के बारे में बता दें तो सिंगापुर की करेंसी है सिंगापुर डॉलर। तो इतना आपको सिंगापुर के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में आई रिपोर्ट के अनुसार सर्वाधिक मुनाफा कमाने वाली भारतीय कंपनी कौन सी है? तो इसका सही ऑप्शन है रिलायंस। रिलायंस इंडस्ट्रीज भारत की सर्वाधिक मुनाफा कमाने वाली कंपनी हाल ही में बनी है। दोस्तों, 2018 और 19 में उनतालीस हजार पाँच सौ अठासी करोड़ रुपए मुनाफा हुआ है रिलायंस इंडस्ट्रीज का। दोस्तों, लगातार चौथे साल सर्वाधिक मुनाफा कमाने वाली भारतीय कंपनी बन गई है। दोस्तों, आपको बता दें, अगर सिर्फ वर्ष 2018 और 19 में मुनाफा कमाने वाली कंपनी की बात करें तो वो है ONGC। ये रिलायंस इंडस्ट्रीज लगभग 10 साल से इतना ही मुनाफा कमा रही है, लेकिन सिर्फ पिछले एक साल में सबसे ज्यादा मुनाफा जो कमाया है वह है ONGC company ने कमाया है। इन दोनों के बारे में इतना डिफरेंस है, आपको ये जरूर याद रखना है। हाल ही में किस शहर में निजी अस्पतालों में आह्वान योजना शुरू की गई है? तो इसका सही ऑप्शन है इंदौर। इंदौर में हाल ही में निजी अस्पतालों में आह्वान योजना शुरू की गई है। दोस्तों, इस योजना के अंतर्गत ऐसे लोगों को निजी अस्पताल में उपचार मिल रहा है जिनके पास गरीबी रेखा के नीचे यानी बीपीएल कार्ड नहीं है, किसी योजना में नहीं आते हैं, तो उनके लिए इस योजना के अंतर्गत लाभ दिया जा रहा है। इस योजना के अंतर्गत बिल या उपचार राशि का अधिकतम खर्च एक लाख रुपए माफ कराया जाएगा। दोस्तों, आपको बता दें, ये योजना इंदौर के 28 यानी 28 निजी अस्पताल में शुरू की गई है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है। आह्वान योजना इंदौर जिले में या इंदौर शहर में शुरू की गई है 28 अस्पतालों में, यानी 28 अस्पतालों में।
दोस्तों, अब बात आई है इंदौर की, तो आपको कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट इंदौर के बारे में बता दें। दोस्तों, इंदौर को व्यावसायिक राजधानी मिनी मुंबई, इंद्रपुर और अहिल्या नगरी के नाम से जाना जाता है। चंबल, क्षिप्रा और खान प्रमुख नदियाँ हैं इंदौर की। दोस्तों, देश का एकमात्र शहर है जहाँ आईआईएम 2003 में और आईआईटी 2008 में स्थापित किया गया था। गेहूँ अनुसंधान केंद्र और रालामंडल अभ्यारण्य ये इंदौर जिले में ही स्थित है। Madhya Pradesh वित्त निगम मुख्यालय भी इंदौर में ही स्थित है। दोस्तों, इतना आपको इंदौर के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मधुसूदन पाटीदार जिन्होंने हाल ही में माउंट एल्ब्रस पर तिरंगा फहराया है, ये किस जिले के रहने वाले हैं? तो इसका सही ऑप्शन है झाबुआ। मधुसूदन पाटीदार झाबुआ जिले के रहने वाले हैं, जिन्होंने हाल ही में माउंट एल्ब्रस पर भारतीय तिरंगा झंडा फहराया है। दोस्तों, मधुसूदन इससे पहले माउंट एवरेस्ट और दक्षिण अफ्रीका की पहाड़ी किलिमंजारो फतेह कर चुके हैं। इसके बाद इन्होंने 5642 मीटर ऊँचे माउंट एल्ब्रस की चढ़ाई मात्र 12 घंटे में पूरी कर ली है। ये एक विश्व रिकॉर्ड बनाया है मधुसूदन पाटीदार ने, जो Madhya Pradesh के झाबुआ के रहने वाले हैं। तो इतना आपको इन मधुसूदन पाटीदार के बारे में याद रखना है। दोस्तों, अब बात आई है झाबुआ की, तो आपको कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट झाबुआ के बारे में बता दें। दोस्तों, भारत का प्रथम आदिवासी शोध संचार केंद्र झाबुआ में ही बनाया गया है। पेल्टावध में प्रदेश का खेल आवासीय विश्वविद्यालय की स्थापना की गई है। दोस्तों, झाबुआ में होली के अवसर पर भगोरिया हाट का आयोजन किया जाता है। रॉक फास्फेट और डोलोमाइट खनिज जिले में बहुलता से पाया जाता है। तो दोस्तों, इतना आपको झाबुआ के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की पूर्णकालिक वित्त मंत्री बनने वाली पहली महिला कौन है? तो इसका सही ऑप्शन है निर्मला सीतारमण। निर्मला सीतारमण भारत की पूर्वकालिक वित्त मंत्री बनने वाली पहली महिला बन चुकी हैं। दोस्तों दोस्तों इससे पहले इंदिरा गांधी ने अस्थायी रूप से उन्नीस सौ उनहत्तर से 1970 के बीच वित्त मंत्रालय संभाला था, लेकिन पूर्ण रूप से नहीं। पूर्ण रूप से सिर्फ निर्मला सीतारमण एकमात्र प्रथम महिला हैं जो भारत की वित्त मंत्री बनी हैं। दोस्तों, इससे पहले ये भारत की रक्षा मंत्री थी पिछली सरकार में, लेकिन सत्रहवीं लोकसभा में इन्हें वित्त मंत्री बनाया गया है और इन्होंने यह पद पाने वाली भारत की पहली महिला बन चुकी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, सत्रहवीं लोकसभा में सबसे युवा सांसद कौन है? तो इसका सही ऑप्शन है चंद्राणी मुर्मू। चंद्राणी मुर्मू सत्रहवीं लोकसभा में सबसे युवा सांसद हैं। दोस्तों, दुष्यंत चौटाला सोलहवीं लोकसभा में सबसे युवा सांसद थे और अब चंद्राणी मुर्मू सोलहवीं लोकसभा की सबसे युवा सांसद हैं। चंद्राणी उड़ीसा के क्योंझर लोकसभा सीट से जीतकर लोकसभा पहुँची हैं। तो आपको ये बहुत इंपोर्टेंट क्वेश्चन है दोनों, वो वित्त मंत्री वाला और ये वाला, ये दोनों बहुत इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, Madhya Pradesh की पहली वन नीति कब बनाई गई थी? तो इसका सही ऑप्शन है उन्नीस सौ बावन। उन्नीस सौ बावन में Madhya Pradesh में पहली बार वन नीति बनाई गई थी। दोस्तों, इसके अलावा एक और इंपोर्टेंट क्वेश्चन आपको बता दें, Madhya Pradesh ने वनों का राष्ट्रीयकरण 1970 में किया था और दोस्तों वनों का राष्ट्रीयकरण करने वाला देश का पहला राज्य है Madhya Pradesh. तो ये तीन क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। पहला क्वेश्चन है, पहली वन नीति उन्नीस सौ बावन में लागू की गई। दूसरा क्वेश्चन, वनों का राष्ट्रीयकरण 1970 में किया गया और पहला राज्य है जिसने वनों का राष्ट्रीयकरण किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सर्वाधिक मत्स्य पालन करने वाला कौन सा जिला है? तो इसका सही ऑप्शन है जबलपुर। जबलपुर जिले में सबसे ज्यादा मत्स्य उत्पादन किया जाता है। उसके बाद बात आती है सिवनी जिले की। सिवनी जिले दूसरे नंबर पर है जहाँ पर मत्स्य उत्पादन किया जाता है। दोस्तों, अब बात करते हैं प्रीवियस डे के क्वेश्चन की। तो कल का क्वेश्चन था, किस प्रदेश में नॉलेज कॉरपोरेशन का गठन किया जाएगा? तो इसका सही ऑप्शन था Madhya Pradesh. Madhya Pradesh में नॉलेज कॉरपोरेशन का गठन किया जाएगा। अब दोस्तों आज का क्वेश्चन है, हाल ही में कौन भोपाल के आईजी बने हैं? तो इसका आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में दें। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। आप हमारे चैनल स्टडी यूनिवर्स को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। कल हम आपके साथ फिर Madhya Pradesh और वर्ल्ड के इंटरेस्टिंग फैक्ट को लेकर हाजिर होंगे। और दोस्तों पर्यावरण को देखते हुए आप कम से कम एक पेड़ अवश्य लगाएँ। तो आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार, have a nice day.